नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज से हम एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं daily 5 MCQs की। दोस्तों, ये जो 5 MCQs होंगे ये करंट अफेयर्स पर आधारित होंगे, यानी कि 2021 के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स होंगे उनको हम और डेली फॉर्म में 5 MCQs के फॉर्म में डेली बेसिस पर हम discus किया करेंगे तथा इन प्रश्नों से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट बन सकते हैं उनको भी हम पूरे डिटेल में discus किया करेंगे। इसके अलावा उन प्रश्नों से जुड़े जितने भी स्टैटिक के क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको भी हम discus करते चलेंगे इन प्रश्नों के साथ साथ। तो डेली बेसिस पर हम इन 5 प्रश्नों के अलावा भी और बहुत सारे प्रश्नों को सॉल्व करते चलेंगे, तो करंट अफेयर्स के साथ साथ आपकी जो static gk की नॉलेज है वह भी इंप्रूव होती जाएगी। तो आज हमारा यह पहला वीडियो है, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको यह सीरीज कैसी लगी। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, करंट अफेयर्स का काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, काफ़ी चांस है कि आपको एग्जाम में यहाँ से प्रश्न देखने को मिले। तो आपको बताना है कि हाल ही में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन आपका किया जाएगा इटली में, यानी कि ऑप्शन आपका सी 100% सही है। 2021 का जो आपका जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है इसका आयोजन आपका किया जाएगा इटली में, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। वहीं 2021 में तो इटली में किया जाएगा, इसके अलावा भी और आगामी आयोजन आप देख लीजिए जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो इटली में किया जाएगा आपका 2021 में, इंडोनेशिया में आपका किया जाएगा 2022 में प्रस्तावित है, भारत में इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन इसको कर लीजिएगा। 2023 में भारत में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा तथा 2024 का आपका किया जाएगा ब्राजील में, जिसे आप ध्यान दीजिएगा। वहीं 2020 का कहाँ पे हुआ था, तो 2020 का आपका हुआ था सऊदी अरब में। तो ये आगामी आयोजन आपको याद रखना है। वहीं जो इस वर्ष का 2021 का जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है यह तीस से इकतीस अक्टूबर के मध्य इसका आयोजन किया जाएगा। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। अब बात यहाँ पे इटली की हो रही है, तो आइए इटली के बारे में जान लेते हैं। इसकी राजधानी आपको मिलेगी रोम तथा इसकी जो राजधानी रोम है, रोम में ही मिलेगा आपको एफ ए ओ यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि विश्व खाद्य संगठन का जो हेडक्वार्टर है एफ ए ओ, यानी कि जो संयुक्त राष्ट्र का खाद्य एवं कृषि संगठन है एफ ए ओ, इसका जो हेडक्वार्टर है इटली की राजधानी रोम में है। तो इसे आप याद रखिएगा। वर्तमान में इटली के प्रधानमंत्री कौन है, तो मारियो ड्रागी। कौन है, तो मारियो ड्रागी जो है वर्तमान में इटली के प्रधानमंत्री हैं और यहाँ की करेंसी को हम कहते हैं यूरो। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं, भूलने नहीं है। वहीं अगर हम बात करें रूस के बारे में, तो रूस की राजधानी है मास्को, तो इसे आप याद रखिएगा, रूस की राजधानी है मास्को और यहाँ के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन। तो इनके बारे में आपको याद रखना है।
तथा इंडोनेशिया का जो शहर आपका जकार्ता है, जकार्ता में आपको मिलेगा आसियान का हेडक्वार्टर। तो इसे भी आप याद रखिएगा, जो आसियान है इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में अब्दुल कादिर का निधन हो गया है। आपको बताना है कि अब्दुल कादिर कौन थे, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो अब्दुल कादिर कौन थे? तो ये पाकिस्तान के परमाणु जनक थे, यानी कि ऑप्शन आपका सी हंड्रेड परसेंट सही है। पाकिस्तान के जो परमाणु जनक थे इनका नाम था अब्दुल कादिर, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। अब बात यहाँ पे पाकिस्तान की है, तो पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद। इसे आप याद रखिएगा, इस्लामाबाद पाकिस्तान की राजधानी है। तथा यहाँ के प्रधानमंत्री हैं इमरान खान और राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा दो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की न्यूज आपको याद रखनी है पाकिस्तान से रिलेटेड। और पाकिस्तान के एक व्यक्ति हैं सबसे कम उम्र के ये पर्वतारोही बन गए, इनका नाम है सहरोज कासिफ। इनका नाम है सहरोज कासिफ। ये जो है केटू पर्वत पर चढ़ने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के पर्वतारोही बन गए हैं तथा इनका नाम है शहरोज कासिफ तथा ये रहने वाले हैं पाकिस्तान के। तो न्यूज आपको याद रखनी है, लेटेस्ट न्यूज है। इसके अलावा जो पाकिस्तान की क्रिकेट टीम थी यह पूरे विश्व की दुनिया की पहली क्रिकेट टीम थी जिसके द्वारा हंड्रेड टी ट्वेंटी मैच जीते गए थे। तो इसे भी आप याद देखिएगा। इसने अपना जो सौवां टी ट्वेंटी मैच था किसको हराया? तो दक्षिण अफ्रीका को हराकर, दक्षिण अफ्रीका को हराकर पाकिस्तान की क्रिकेट टीम ने अपना सौवां टी ट्वेंटी मैच जीता। तो पहली क्रिकेट टीम बन गई थी पाकिस्तान जिसके द्वारा हंड्रेड टी ट्वेंटी मैच जीते गए थे। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा क्या कह रहा है देख लीजिए। हाल ही में किस राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान करने का प्रस्ताव पेश किया गया है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो आपको बताना है कि वह कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जिसका नाम बदलकर रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान करने का फैसला किया गया है। तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? जिम कार्बेट नेशनल पार्क, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। जो जिम कार्बेट नेशनल पार्क है आपको मिलेगा उत्तराखंड में, इसका नाम बदलकर करने का प्रस्ताव किया गया है रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान। तो आप इसे याद रखिएगा, भूलिएगा मत, यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न देखने को मिल सकता है। अब बात यहाँ पे हम कर रहे हैं जिम कार्बेट नेशनल पार्क की, तो आइए इसके बारे में कुछ जानकारी इकट्ठा कर लेते हैं। तो आपका जो जिम कार्बेट नेशनल पार्क है यह भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। तो आप इसे याद रखिएगा, यह भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है जिसकी स्थापना उत्तराखंड में की गई थी। तो आप इसे याद रखिएगा। इसका पुराना नाम भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसका पुराना नाम था हेली नेशनल पार्क। इसे भी आप याद रखिएगा, हेली नेशनल पार्क इसका पुराना नाम था जिम कार्बेट नेशनल पार्क का। तो आप इसे याद रखिएगा, भूलिएगा मत। तथा हाल ही में इसका नाम बदलकर रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान करने का फैसला किया गया है। अब यहाँ पे उत्तराखंड के नेशनल पार्क की बात हो रही है, तो उत्तराखंड में और कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं? तो उत्तराखंड में आपको मिलेगा गोविंद पशु विहार, उसके अलावा फूलों के घाटी, इसके अलावा नंदा देवी, ये सभी राजा जी, ये सभी इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान है उत्तराखंड के। तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। वहीं अगर हम दुधवा नेशनल पार्क की बात करें ऑप्शन बी की, तो दुधवा नेशनल पार्क आपको मिलेगा उत्तर प्रदेश में, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश में आपको मिलेगा दुधवा नेशनल पार्क। इसके अलावा बक्सा कहाँ पे मिलेगा, तो बक्सा मिलेगा आपको वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल में। हेमिस नेशनल पार्क कहाँ पे है, तो हेमिस नेशनल पार्क आपको मिलेगा, यह वर्तमान में चला गया है लद्दाख में। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। एक चीज़ और आप ध्यान दीजिएगा, हाल ही में हमारे जो टाइगर रिजर्व है उनकी संख्या कुल कितनी हो गई है, तो टोटल हमारे टाइगर रिजर्व की संख्या तिरपन हो गई है। तो इसे आप याद रखिएगा, इसे भी आप याद रखिएगा। तथा लेटेस्ट के जो तीन टाइगर रिजर्व हैं आपको अपने दिमाग में रखने हैं। लेटेस्ट के तीन टाइगर रिजर्व कौन कौन से, मैं आपको उस राज्य का नाम बता दे रहा हूं जहां पे ये लेटेस्ट के तीन टाइगर रिजर्व बनाए गए हैं, आपको उनका नाम सर्च करके कमेंट बॉक्स में बताना है। तो इक्यावनवा जो हमारा टाइगर रिजर्व बना था वो बना था तमिलनाडु का। उसके अलावा हमारा जो बावनवा टाइगर रिजर्व था वो बना था राजस्थान का। और तिरपनवा जो हमारा हाल ही में टाइगर रिजर्व है वो बना है कहाँ का, तो छत्तीसगढ़ राज्य में। तो मैंने तीनों राज्यों के नाम बता दिए जहाँ पे इक्यावनवा टाइगर रिजर्व बना है, बावनवा बना है और तिरपनवा बना है, तथा आपको इनका नाम कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये टाइगर रिजर्व कौन कौन से हैं, तमिलनाडु का कौन सा है, राजस्थान का कौन सा है और छत्तीसगढ़ का कौन सा है। तो ये आपका होमवर्क है, इसको आपको बिल्कुल ध्यान से कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देना है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में किस संगठन के द्वारा सुरक्षित, स्वस्थ, स्वच्छ एवं सतत पर्यावरण को मानवाधिकार के रूप में मान्यता प्रदान किया गया है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इस संगठन का नाम है U N H C R, United Nation Human Rights Council, यानी कि संयुक्त राष्ट्र जो मानवाधिकार परिषद है, इसके द्वारा हाल ही में सुरक्षित, स्वच्छ, स्वस्थ एवं सतत पर्यावरण को मानवाधिकार के रूप में मान्यता प्रदान कर दी गई है। तो आप इसे याद रखिएगा, U N H C R यानी कि संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के द्वारा यह कदम उठाया गया है। तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। यहाँ पे चार इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन दिए गए यूनाइटेड नेशन के बारे में, तो इन चारों ऑर्गेनाइजेशन के बारे में हम यहाँ पे पूरे डिटेल में बात करेंगे कि इनकी स्थापना कब हुई थी, इनका हेडक्वार्टर कहाँ कहाँ पे है, इनके प्रमुख कौन से हैं। तो इन यही तीन चीज़ें आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं अंतर्राष्ट्रीय संगठन के सेक्शन से। तो इनको आइए वन बाय वन करके कवर कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद की। तो इसकी स्थापना की गई थी 1950 में 14 दिसंबर को। और यह एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। इसका हेडक्वार्टर आपको याद रखना है स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में। तो आप इसे याद रखिएगा, इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में। और इसके प्रमुख कौन है, तो फिलिपो ग्रांडी। तो ये तीन चीज़ें आपको याद रखनी है। इसके प्रमुख कौन है और U N H C R यानी कि संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के प्रमुख कौन है, तो फिलिपो ग्रांडी हैं। इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। इसकी स्थापना 1950 में की गई थी। तो ये तीन फैक्ट इस आपको याद रखने हैं। वहीं अगर हम U N की बात करें यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना कब की गई थी? 22 नवंबर 1965 को। और इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा न्यूयॉर्क शहर में तथा इसके प्रमुख कौन है? तो अचीम स्टेनर। तो ये तीन चीज़ें इसके बारे में भी आपको याद रखनी है। इसके बाद अगला संगठन था आपके ऑप्शन में यूनेस्को। यूनेस्को भी काफ़ी इंपॉर्टेंट संगठन है। इसकी स्थापना 1945 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा पेरिस में, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके प्रमुख कौन है? तो ऑन्ड्रे अजोले जो हैं इसके वर्तमान में प्रमुख हैं यूनेस्को के। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। इसके बाद अगला ऑप्शन में आपको दिया गया था यूनिसेफ। तो यूनिसेफ की स्थापना 1946 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा न्यूयॉर्क सिटी में। इसके अलावा हेनरीटा एच फोर इसके प्रमुख हैं यूनिसेफ के। तो ये चार संगठन जो आपके ऑप्शन में दिए गए थे उनसे जुड़े तीन चीज़ें जो आपको याद रखनी है, उनकी स्थापना, उनके प्रमुख, उनका हेडक्वार्टर मैंने यहाँ पे बता दिया है, इसको आप बिल्कुल ध्यान से देख लीजिएगा। आज का लास्ट प्रश्न यहाँ पे हमारा है, निम्नलिखित में से किस उत्तर पूर्वी राज्य में बसे सिख समुदाय के लोगों को वहाँ से स्थानांतरित करने का फैसला किया गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है प्रश्न है, काफ़ी लेटेस्ट न्यूज है ये। तो वह उत्तर पूर्वी राज्य कौन सा है? तो मेघालय इसका राइट आंसर हो जाएगा। मेघालय राज्य ने जो है अपने राज्य में बसे सिख समुदाय के लोगों को वहाँ से स्थानांतरित करने का फैसला किया है। तो ऑप्शन आपका जो ए है बिल्कुल सही है। अवैध रूप से जो सिख समुदाय के लोग बसे हैं यहाँ पे उनको जो है स्थानांतरित करने का फैसला हाल ही में और मेघालय की गवर्नमेंट के द्वारा किया गया। तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। अब बात यहाँ पे हम मेघालय की कर रहे हैं, तो आइए मेघालय के कुछ इंपॉर्टेंट और फैक्ट को जान लेते हैं। तो सबसे पहले इसकी राजधानी आपको याद रखना है और शिलोंग में है। इसकी स्थापना 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को की गई थी। इसके मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा, जिनकी पार्टी का नाम है नेशनल पीपल्स पार्टी, यानी कि शॉर्ट फॉर्म इसको हम एनपीपी के नाम से जानते हैं। इनकी पार्टी है कॉनराड संगमा की। यहाँ के राज्यपाल हैं सत्यपाल मलिक। और यहाँ का राष्ट्रीय पशु जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है क्लाउडेड लेपर्ड, तो इसे भी आप याद रखिएगा। क्लाउडेड लेपर्ड जो है यहाँ का क्या है, तो राष्ट्रीय पशु है। तथा यहाँ पे एक जगह मिलती है आपकी मासिनराम, जहाँ पे सबसे ज़्यादा वर्षा दर्ज की जाती है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा जो आपका मेघालय है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट यहाँ पे नेशनल पार्क है उसको देख लीजिए। तो बलफाक्रम, इसके अलावा नौकरेक और ये सभी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क आपको मिलेंगे मेघालय में। तो दोस्तों ये हमारा पहला वीडियो था 5 इंपॉर्टेंट MCQs का। आई होप यह वीडियो आपको पसंद आएगा। कमेंट बॉक्स में आप हमें जरूर बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.